Hello friends, Chanakya academy YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, शिक्षक भर्ती प्रक्रिया चल ही रही है, उसी में जो है शिक्षक वर्ग दो दस्तावेज सत्यापन संबंधित अपडेट निकल कर आई है साथियों, तो इस पर चर्चा करेंगे। और सहायक शिक्षक का नियुक्ति पत्र कब तक मिल सकता है, इस पर भी चर्चा करेंगे। और जो कल डीपीआई गए थे तो इससे क्या जानकारी निकल कर आई है, तो इन सभी चीज़ों पर जो है एक करके बात करेंगे। चलिए सबसे पहले देखते हैं कि जो दस्तावेज सत्यापन जो है इससे संबंधित जो है अपडेट आना जो है शुरू हो गया है। देखिए साथियों, टेक्निकल टेक्निकल एरर के कारण जो है कुछ लोगों को मैसेज लेट से आ रहा है या जो है और भी बहुत सारे कारणों से जो है मैसेज जो है सही से नहीं पहुंच पा रहा है। लेकिन आप सबको घबराना नहीं है, परेशान नहीं होना है। देखिए एक साथी को जो है मैसेज आया है, उसका मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, देखिए एक साथी को जो है मैसेज आया है शिक्षक वर्ग दो के लिए सेकंड राउंड में जो है आपका जो है पंद्रह सितंबर को जो है इनका दस्तावेज सत्यापन है ग्यारह बजे वहीं होना है। देखिए दक्ष कमांड एंड कंट्रोल सेंटर, तृतीय तल, मल्टी लेवल पार्किंग, जयस्तंभ चौक, रायपुर। तो ये जो है जयस्तंभ चौक के पास ही है साथियों। तो आप जो है आपको आपके वेबसाइट पर आ, एक प्रपत्र आएगा, उसको लेकर जाना है, उसको प्रिंट करा कर ले जाना है और वो आपके लॉगिन आईडी में आएगा। एजुकेशन पोर्टल पर जाकर आप उसको जो है वहाँ से प्रिंट करवा सकते हो, वहाँ से डाउनलोड करके। तो वो लेकर जाना है। उसमें आपको कौन सा स्कूल मिला है ये सब की पूरी जानकारी होती है और साथ ही साथ क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपको लेकर जाना है तो इसकी भी जानकारी उसमें होती है। तो ये जो है जानकारी निकल कर आई है साथियों। देखिए जिनको मैसेज नहीं आया है उनको घबराना नहीं है, जिनको मैसेज नहीं आया है ठीक है ना, वो घबराना नहीं है। आपको जो है देखिए आपका आपको आज मैसेज आ सकता है या कल मैसेज आ सकता है, ठीक है ना। और एक चीज़, अगर मैसेज नहीं आ रहा है तो भी आपको घबराना नहीं है, टेक्निकल एरर के कारण मैसेज नहीं आ पाता है तो आप जो है डायरेक्ट वहाँ पर जाके बात कर सकते हैं। अगर आपका उस रोल नंबर के अंदर है, ठीक है ना, अगर आपका रोल नंबर जो कटअप आया है, ठीक है ना, सेकंड राउंड के लिए उसके अंदर है, तो आप लास्ट डेट तक आप जो है जाकर वहाँ बात कर सकते हैं कि मुझे मैसेज नहीं आया है, इस तरह से। तो इस तरह से आपको जो है आगे बात करते हैं साथियों सहायक शिक्षक के लिए। देखिए फ्रेंड, बहुत ही जल्द जो है आपका जो सहायक शिक्षक जिनका जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो चुका है उनको जो है नियुक्ति पत्र जो है प्रदान किया जाएगा। तो ये अपडेट निकल कर आई है साथियों, इनको जो है सहायक शिक्षक को जो है नियुक्ति पत्र प्रदान किया जाएगा और ये जानकारी जो है डीपीआई से मिली हुई मिली है।
कल जो है जो बीएड और कुछ जो है डीएड वाले जो है डीपीआई गए थे इससे संबंधित जो है जानकारी लेने के लिए कि हमको नियुक्ति पत्र कब मिलेगा, किस तरह से मिलेगा, तो वहाँ से ये जानकारी निकल कर आई है साथियों। और देखिए, मैं एक पिछले वीडियो में इस बात को रखा था और फिर से मैं उसी चीज़ को रिपीट करूँगा कि आपको नियुक्ति पत्र जो है लगभग मैं बता रहा हूँ मैं 21 तारीख के आसपास मिल सकती है। ये मैं पुराने वीडियो में डिस्कशन कर चुका हूँ मैं, और उसी चीज़ को मैं फिर से रिपीट करूँगा। और वहाँ से भी यही जानकारी मिली है कि डीपीआई से भी यही जानकारी मिली है कि 20-21 तारीख के आसपास आपको नियुक्ति पत्र मिल जाएगा। देखते हैं क्या कुछ होता है, क्या जानकारी और निकल कर आती है। फिलहाल के लिए इतना मान के चलिए कि नेक्स्ट वीक जो है आपका जो है आपको नेक्स्ट वीक तक जो है आपको नियुक्ति पत्र जो है प्रदान किया जा सकता है। तो इस तरह की जानकारी निकल कर आई है साथियों। जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। हम ऐसी जानकारी लेकर आते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।